अब श्क्राब आप सबीको स्वागात विश्चे-वी युडिव चैनले। और आज की वीडियो में बात करने माले Snapdragon 690, 730G और 765G के बारे में 730G जो काफी जाधा आपको popular देखने को मिलता है mid range में साथ ज्यादे 765G है, वह आपको मतलब कॉलकों की तरफ से सबसे पहली कोशिश थी बजट में 5G प्रोवाइड करानी की और जो 690 है वो इस चीज को थोड़ा और आगे लेगे जाता क्योंकि यहाँ पर और ज्यादा बजट में आपको 5G स्मार्टफोंस देखने को मिलेंगी इस SOS की बदावदलत तो यहाँ पर इन तीनों को compare कर लेते हैं और सारे नेप्टार कर देते हैं आपके सारे केंफिशन जब भी दूर हो जाएंगे तो शुरू करते वीडियो को बहुत जाते इंफॉरमेटियो को कमाल की होने वाली वीडियो तो लाइक करते ना वीडियो को Snapdragon का 765G है वो इस चीज़ जो बहुत ज़ादा आगे में गऊंगा एक तरीके से क्योंकि यहां पर 7 Nanometer की Samsung वाली जो EUV-based fabrication आपको देखने को मिलती है और जो नॉर्मल जो है DUV-based fabrication उससे बेटर जो अल्टर वालेट लिथोगरफी होती है वो होती है तो यहां पर यह ना सिर्फ जो लिथोगरफी है वो और जादा नेरो है बट जो टेकनोलोजी है जो मीडियम है बनाने का उससे जो वो अल्टर वालेट वाला है तो यहां पर बेटर ज सीपउ में आपको सिकस्ट्रेगनएंटी है और सेविन तरीजे हैं धोनों यह आपको ट्ू प्लस शिक्स वाले ezंटेक्टिक्ट्र की साथ बदो किये गए है और चियाउ की की बात करोता है यहां पर आपको सेब्सुन सेविख वाले देखने देखने को मिलते हैं 2.2 GHz और 6 Cortex A55 पहले efficiency course देखने को मिल जाते हैं 1.8 GHz की clock speed पे तो in comparison to 690 यहां पर clock speed काफी जादा अच्छी है और जो performance में काफी जदा difference दे सकती है बट यहां पर एक चीज जो है वो यह है कि Cortex A77 course आपको 690 में देखने को मिल रहे हैं जो कि काफी जदा काफी जादा अच्छी आपको देखने को मिलेगी जो Snapdragon 765G है उसमें आपको एक Prime Cortex A76 वाला कोर देखने को मिलता है 2.4 GHz की clock speed पे और जो है एक middle core देखने को मिलता है Cortex A76 वाला 2.2 GHz की clock speed पे और बाकी की 6 जो है वो आपको efficiency department देखने को मिलता है Cortex A55 course 1.8 GHz की clock speed पे यहां पर GPU की तरफ बटते हैं गेमिंग में यहां पर आपको Adreno का 619L GPU देखने को मिलता है वही जो 730G है उसमें आपको 618 GPU देखने को मिलता हो 765G में आपको देखने मिलता है Adreno का 620 GPU अब यहां पर यहां पर G-Series वाले SOC आपको सीदी सीदे पता ही है कि gaming centric होते हैं तो यहां पर GPU जो 730G और 765G का है वो overclocked है यहां पर साथ में आपको Qualcomm का Elite Gaming फीचर आपको G-Series वाले SOC में देखने को मिलता है हाला कि partial support होता है जो फुल सपोर्ट होता है वो flagship SOC में ही देखने को मिलता है लेकिन partial support भी थोड़ा बहुत आपको इंप्रूव्मेंट देता है gaming में जो Snapdragon 690 है उसके Adreno 619L GPU वो आपको डेफिनेटली नेमिंग के हिसाब से बेटर लग रहा होगा 730G से क्योंकि आपको 618 GPU देखने मलता है बट यहां पर overclocking और गेमिंग सेंट्रिक GPU तो 730G आपको गेमिंग में बेटर परफॉमेंस देगा हाला कि 690 है वो आम तोर पर जो ज Snapdragon 6 series का GPU है तो यहां पर आपको थोड़ी आपको कम परफॉमेंसी देखने को मिलेगी बड़े यहां पर artificial intelligence की तरफ तो यहां पर जो Snapdragon 690 है वो मुझे काफी जादा काविले तारीफ लगा है यहां पर आपको 5th generation AI engine company की तरफ से देखने को मिलता है जो कि Hexagon 692 DSP के साथ आता ह जो कि आपको Snapdragon 720G में भी देखने को मिलता है तो यहां पर यह काफी जादा अच्छी बात है Snapdragon 730G हो उसमें आपको Hexagon 688 DSP देखने को मिलता है कुपल विद 4th generation AI engine और 765G हो आपको Hexagon 696 DSP के साथ देखने को मिलता है इसमें भी आपको 5th generation AI engine देखने को मिल जाता है अब यह voice assistant chip है वो देखने को नहीं मिलते है 730G में यह दोनों चीज़े आपको देखने को मिलते है तो AI performance जो hardware है वो जाधा capable है 730G का हाला कि AI performance Snapdragon 690 की है वो भी बहुत ही जादा अच्छी आपको देखने को मिलेगी और budget में यह जो AI performance प्रोवाइड करेगा उससे आपको बिल्कुल नराशन नहीं होनी चीए और टॉप पे तो फिर आपको Snapdragon 765G देखने को मिली जाता है 696 DSP के साथ तो इसमें तो कुछ शक ही नहीं अब यहाँ पर बढ़े ज़रा camera support और image processing की तरफ तो यहाँ पर spectra 355L ISP देखने को मिलती है आपको Snapdragon 690 में यह एक लोगर वरजिन है Snapdragon 765G के dual camera support देखने को मिल जाता है वहीं जो Snapdragon 765G हो सबसे नीचे आपको देखने को मिलती है यहाँ पर आपको 36MP का single camera support और 22MP का dual camera support देखने को मिल जाता है वीडियो recording की बात करने तो यह आपको 730G पीछे देखने को मिलता है क्योंकि यहाँ पर HDR content capture करने की यहाँ पर facility आपको देखने को नहीं मिलती है जो 4K 30fps तक वीडियो आप रिकॉर्ड कर सकते हैं 690 और 765G में जो ही यह capability आपको देखने को मिल जाता है जो कि यह काफी जादा अच्छी बात आपको देखने को मिलती है और एक और चीज़ जो वह यह है कि आपको नेटिव 120Hz की refresh rate तक का आपको support 690 में देखने को मिल जाता है जो की जो है by default 730G और 765G में देखने को नहीं मिलता है अब बात आ जाती है य 2G तक भी मतलब कुल में लाइक सारी connectivity वाले generation को यह support करता है लेकिन जो Snapdragon 730G है वो सिर्फ आपको 4G chipset देखने को मिलता है इसमें आपको देखने को मिलता है X15 LTE modem जिसकी speeds जो है 800 Mbps और 150 Mbps डाउनलोड और अपलोड में 1.2 Gbps तक की download speed और 1.2 Gbps तक की upload speed देखने को मिल जाती है वहीं हम बात करें 765G कि तो यहां पर यह तो सबसे आगे निकल कि आता ही है यहां पर आपको 4G speeds में 1.2 Gbps तक की download और 210 Mbps तक की upload speed देखने को मिलती है 5G में यहां पर थोड़े और जादा इंप्रेस भी हो जाती चीज़ है क्योंकि यहां पर 3.7 Gbps तक की download speed आपको देखने को मिल जाती है और 1.6 Gbps तक की upload speed आपको यहां देखने को मिल जाती है एक चीज़ और मैं आपको बता हूं तो यहां पर आपको 690 में है MMWave वाले 5G का support देखने को नहीं मिलता है यहां पर सब 6 GHz वाला Wi-Fi इसका patent जो Qualcomm के पास ही है बट फिर भी यहां पर Qualcomm ने इसमें इसे नहीं दिया क्योंकि chipset जो थोड़ा सस्ता बनाना आता है तो यह चीज़ आपको इसमें देखने को मिल जाता है 730 G में और जो 765 G है उसमें आपको देखने को नहीं मिलता है अब यहां पर जाने एंट 75 इसका CPU performance से 20 परसेंट बेटर और GPU performance 60 परसेंट बेटर होगी तो उसके असाब से इसके N22 स्कोर्स आपको दो लाग दस हजार दो लाग वीस हजार के बीच में देखने को मिलने चाहिए मेरे इसाब से लेकिन जो Snapdragon 730 G है उसके स्कोर्स आपको देखने को मिलते हैं लगबग देखने को मिलता है यहां पर मैं expected ही बता रहा हूं फ्यूचर में आपको मैं नीचे एक लिंक दे दूँ हो जासे कि आप जैसे बारे में जान सकते हैं मतलब बेंचमार्स में आपकी दिल्चसपी है तो फ्यूचर में जैसी जो Snapdragon 690 के बेंचमार्स आएंगे तो आप नीचे Snapdragon 690 जो है वो अगर हम performance में देखें या फिर हम देखें connectivity में या फिर AI में भी देखें तो यहां पर थोड़ा बहुत टच आपको देखने को मिलता है Snapdragon 7 series के SOC का और जो है course के मामले में तो को कोड़ेक्स A77 जो की 865 में देखने को मिलता है वो भी देखने तक मिल जाता है तो इसमें यहां पर performance जो है वो काफी ज्यादा की तो यहां पर आपको 720G से आस-पास में आपको देखने को मिले गया उससे नीचे देखने को मिले तो कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन यहां पर अभी भी performance में यह भी आपको बिल्कुल निराश नहीं करेगा और यह सब चीज आपको देखने को मिलती है आपको अच्छे लगी होगी मैं जो समझाना चारा हूँ आप समझ गए होंगे और बस आज की वड़ी में इतना ही था आपको पसंद आई को लाइक करते हैं वीडियो को चैनले करते हैं सब्सक्राइब बैल आका दबादीजिक के लिए कोई कोई कोश्चन हो सजेशन हो वी मैं सबके कमेंट्स पढ़ता हूं और साथ ही सथ पर्सनल ही बात करना चाहते हैं यहां जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं मुझसे बात कर सकते हैं और बस आज की वड़ी में इतना ही मिलता हूं आप से अगली वड़ी में तब तक लिए गुड़ पाई अपना ख्याल रखिए सब्सक्राइब कर सकते हैं